लास्ट एपिसोड में हमने देखा था ओनिजुका जब इंटरव्यू देने जाता है, तब वो देखता है उसका इंटरव्यूअर और कोई नहीं, बल्कि वही बंदा था जिसे उसने बस स्टैंड पे मारा था। ये देख कर तो उसकी हालत खराब होने लगती है। अब आगे ओनिजुका मनी मन सोचता है, अब तो ये पक्का मुझे निकाल देगा, मेरा इंटरव्यू लिए बिना ही। लेकिन अब हम देखते हैं, उस बुढ़े की आईसाइट खराब थी। ओनिजुका उसके सामने खड़ा था, तब भी वो उसे पहचान नहीं पाता। फिर वो उसका इंटरव्यू लेने लगता है, लेकिन वो इंटरव्यू लेने के बाद भी उसे रिजेक्ट कर देता है। ये सुनकर ओनिजुका निराश होकर ऑफ़िस से बाहर निकल आता है और वो जब जा रहा होता है, तभी वो लड़की उससे पूछती है, क्या हुआ ओनिजुका, क्या तुम सेलेक्ट हो गए? तब ओनिजुका स्माइल करते हुए आगे बढ़ जाता है और एक शॉप पर आकर दुखी होते हुए कॉफ़ी पीने लगता है। उसे ऐसे दुखी देखकर शॉपकीपर पूछती है, क्या हुआ, क्या तुम्हारा इंटरव्यू खराब गया? ये सुनकर ओनिजुका पूछता है, क्या आपको मेरा शक्ल देख के पता चल गया? वैसे आपने सही किया, मुझे इंटरव्यू में रिजेक्ट कर दिया गया, शायद मैं टीचर बनने के लायक ही नहीं हूँ, मेरे जैसा इंसान कभी टीचर बन ही नहीं सकता, मैं एक नंबर का ट्रैश और स्टूपिड हूँ। ये सुनकर वो शॉपकीपर बोलती है, नहीं, तुम तो अभी यंगस्टर हो, तुम्हें अपने आप को ट्रैश नहीं बोलना चाहिए। तब ओनिजुका बोलता है, जब मैं छोटा था तब मेरे टीचर मुझे ट्रैश और स्टूपिड बोलते थे और कुछ समय बाद हमें भी पता चल गया कि हम स्टूपिड और ट्रैश है। हाँ मुझे पता है मैं फाइट में बहुत जल्दी कूद जाता हूँ, लेकिन मैं इसमें कुछ भी नहीं कर सकता क्योंकि मैं बचपन से ऐसा ही हूँ। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि फिर ओनिजुका कहता है, मुझे पता है मैं टीचर बनने के लायक नहीं हूँ, लेकिन अगर मान लो अगर फ्यूचर में मैं टीचर बना तो मैं अपने स्टूडेंट को कभी भी ट्रैश नहीं बोलूँगा, क्योंकि ऐसे वर्ड्स बच्चों की ज़िंदगी में कभी भी ना मिटने वाला दाग बन जाता है। तभी हमें स्कूल कॉरिडोर में दो स्टूडेंट को दिखाया जाता है जो वाइस प्रिंसिपल को मारने के लिए आए थे, क्योंकि वाइस प्रिंसिपल ने उन्हें स्कूल से बाहर निकाल दिया था। ये सब देखकर शॉपकीपर बोलती है, क्यों ना तुम उन बच्चों को रोको, क्या पता इससे खुश होकर तुम्हें इस स्कूल में जॉब मिल जाए। इधर वो स्टूडेंट वाइस प्रिंसिपल को मारने वाले होते हैं, तभी वहाँ ओनिजुका आकर उन्हें रोकते हुए कहता है, मैं तुम सबको वाइस प्रिंसिपल को मारने नहीं दूँगा, मेरा नाम ओनिजुका है और मेरा रेज्यूमे नंबर ट्वेंटी थ्री है और मैं बाईस साल का हूँ। ये सुनकर वो बुढ़ा बोलता है, मैंने तुम्हारे रेज्यूमे में पढ़ा था तुम एक कराटे टीम के कैप्टन रह चुके हो और अगर तुमने इन लोगों को संभाल लिया तो समझो तुम्हारा जॉब पक्का। तभी उनमें से एक बंदा वाइस प्रिंसिपल को कहता है, तू एक नंबर का कायर है। तब वाइस प्रिंसिपल कहता है, ओनिजुका तुम्हें पता है? तब वाइस प्रिंसिपल कहता है, ओनिजुका तुम्हें पता है इन स्टूडेंट ने ब्लैकमेलिंग, वसूली, तस्करी जैसे काम किए हैं और ये सिर्फ़ हमारे स्कूल का नाम खराब करते हैं। ये सुनकर वो स्टूडेंट वाइस प्रिंसिपल से कहता है, इसमें पूरी तरह से हमारी गलती नहीं है, तुमने हमें जब भी देखा है हमें ट्रैश और स्टूपिड बोला है और हमारा इंसल्ट किया है। तब वाइस प्रिंसिपल बोलता है, मैंने तुम सबको कचरा इसलिए बोला है क्योंकि तुम सब एक सड़े हुए कचड़े हो। ये सुनकर ओनिजुका को बहुत खराब लगता है और फिर वो गुस्से में वाइस प्रिंसिपल को ही डब्ल्यू डब्ल्यू ई का सबसे फ़ेमस मूव जर्मन सुप्लेक्स दे देता है। ये सब देखकर बाकी के टीचर्स ओनिजुका से कहते हैं, ओनिजुका तुमने वाइस प्रिंसिपल को चोट पहुंचाकर बहुत गलत किया, वो तुम्हें किसी भी स्कूल में टीचर बनने नहीं देंगे। ये सुनकर ओनिजुका बोलता है, तुम्हें इन बच्चों को नीचा नहीं समझना चाहिए, तुमने इन्हें कचरा कहा जैसे ये कोई इंसान नहीं बल्कि सामान हो, तुम सब अपने आप को टीचर कैसे कह सकते हो, तुम्हारे जैसे टीचर की वजह से ही स्टूडेंट गलत रास्ते पे उतर जाते हैं। ये सब सुनकर वहाँ के बच्चे शॉक्ड होते हैं और फिर ओनिजुका टीचर से कहता है, अगर तुम्हारा सिस्टम ऐसा है तो मुझे तुम्हारा हिस्सा नहीं बनना, और उसके बाद वहाँ से जाने लगता है। फिर ओनिजुका उन स्टूडेंट से बोलता है, लगता है तुम्हारा काम खत्म हो चुका है तो तुम्हें भी यहाँ से चलना चाहिए। और फिर वो बाहर आ जाता है। अब हमें अगले सीन में ओनिजुका को दिखाया जाता है, जहाँ हमें पता चलता है ओनिजुका अब ट्रक ड्राइवर बन चुका है। वो डेली अस्सी किलोमीटर ड्राइव करके वो मोरी सिटी जाता है। और वहाँ से वापस आता है। अब ये सीन यहीं शिफ्ट होता है। अब हमें उसी लड़की को दिखाया जाता है जो ओनिजुका को इंटरव्यू में मिली थी, ताकि वो प्रिंसिपल का मैसेज ओनिजुका तक पहुँचा सके। फिर वो लड़की यू से पूछती है, क्या यहाँ पर ओनिजुका रहता है? उसके मकान मालिक ने मुझे यहाँ का एड्रेस दिया था। ये सुनकर रियो ओनिजुका को कॉल करता है और उससे पूछता है कि आखिर तुम कहाँ पर हो? तब ओनिजुका उसे बताता है, मैं तो ट्रक ड्राइविंग कर रहा हूँ। ये सुनकर रियो उससे पूछता है तो फिर टीचर जॉब का क्या हुआ? तब ओनिजुका बोलता है, शायद मैं टीचर बनने के लायक ही नहीं हूँ, इसलिए मैंने टीचिंग जॉब छोड़ दिया है और अब मैं जीडीओ बनने वाला हूँ, यानी ग्रेट ड्राइविंग ओनिजुका। ये सुनकर रियो बोलता है, मेरे सामने कोई खड़ा है जो मुझे बता रहा है। होली फॉरेस्ट एकेडमी, जिस स्कूल में तुम इंटरव्यू देने गए थे, उसमें तुम्हें फाइनलिस्ट के लिए चुना गया है और इंटरव्यू का टाइमिंग शाम के छह बजे तक है और अगर तुम इंटरव्यू दोगे तो तुम्हें सेलेक्ट कर लिया जाएगा। और अभी तीन बज के नौ मिनट हो रहे हैं, अगर तुम जितना भी फास्ट चलाओगे तब भी तुम छह बजे तक नहीं पहुँच पाओगे, इसलिए लगता है तुम्हारा ये टीचर बनने का सपना तो हाथ से गया। मिस्टर जीडीओ, अब तुम क्या करोगे? फिर वो फोन कट कर देता है। तब वो लड़की उससे पूछती है, क्या तीन घंटे में स्कूल तक पहुंचना इम्पॉसिबल है? ये सुनकर रियू बोलता है हाँ, वो कितना भी तेज क्यों ना चला ले, लेकिन वो तीन घंटे में नहीं पहुंच सकता। ये सुनकर वो लड़की उदास होते हुए वहाँ से जाने लगती है। ये देखकर यू उसे बोलता है, देखना वो बेशक ही लेट क्यों ना हो जाए, लेकिन वो वहाँ तक पहुँच कर दिखाएगा। इधर हम ओनिजुका को देखते हैं जो यू की बातें सुनकर शॉक्ड हो गया था और वो सोचता है, अगर मैं टाइम से पहले पहुंच जाऊंगा तो मैं टीचर बन सकता हूँ। और वो मनी मन सोचता है, मैं कर सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ। और फिर वो ट्रक को बहुत ही तेजी से चलाने लगता है। वो ट्रक को बिल्कुल हवाई जहाज बना देता है और वो रॉन्ग वे में गाड़ी चलाने लगता है और रास्ते में बहुत से डैमेज करता है, जिस कारण पुलिस उसके पीछे आने लगती है और उसका पीछा करने लगती है। लेकिन ओनिजुका हार नहीं मानता और वो ट्रक चलाते रहता है। तब आगे पुलिस वाले बैरियर लगाते हैं ताकि वो लोग ओनिजुका को रोक सके, लेकिन ओनिजुका उसको भी तोड़ते हुए आगे बढ़ जाता है और फाइनली वो अपने स्कूल पहुंच जाता है। लेकिन वो देखता है कि स्कूल आने में उसे लेट हो चुका है। तभी वहाँ पर वही स्टोर वाली लेडी आती है जो उसे बोलती है, मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी। ये सुनकर ओनिजुका को लगता है जरूर इनकी शॉप में काम करने की पोजीशन खाली होगी, इसलिए ये मुझे काम देगी। लगता है रियू ने मेरे साथ मजाक किया है और मैंने उसकी बात भी मान ली और इतनी जल्दी यहाँ पर आ भी गया। फिर वो लेडी ओनिजुका को प्रिंसिपल रूम ले जाते हुए कहती है, मैं इस स्कूल की प्रिंसिपल हूँ, स्टोर चलाना तो मेरा हॉबी है, इसलिए मैं स्टोर चलाती हूँ। स्टोर चलाने से मुझे लोगों के बारे में पता चलता है और मैं उनके बिहेवियर को जान पाती हूँ। फिर वो ओनिजुका का रेज्यूमे देखते हुए कहती है, मैं तुम्हें हायर करती हूँ। ये सुनकर ओनिजुका थोड़ा शॉक्ड होता है और प्रिंसिपल से पूछता है, सही में आप श्योर हो? क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी में किसी भी एग्जाम को पहली बार में पास नहीं किया। तब प्रिंसिपल बोलती है, मिस्टर ओनिजुका, आपको थोड़ा कॉन्फिडेंट रहने की ज़रूरत है। फिर वो बताती है, हमारा स्कूल काफ़ी नामी और रिस्पेक्टेड है, लेकिन यहाँ पर भी बहुत से बच्चे दादागिरी करते हैं और दूसरे बच्चों को परेशान करते हैं। यहाँ तक कि बच्चे टीचर को भी परेशान करते हैं। हर साल हमारे स्कूल का कंडीशन खराब होता जा रहा है। मैं स्कूल को बहुत ही मुश्किल से हैंडल कर पा रही हूँ। और फिर प्रिंसिपल ओनिजुका से कहती है, क्या तुम मुझे जर्मन सुप्लेक्स वाला पोस्ट करके दिखा सकते हो? तब ओनिजुका जर्मन सुप्लेक्स करते हुए कहता है, आप देखना, मैं पूरे स्कूल को संभाल लूँगा और सबको सुधार दूँगा। ये सुनकर प्रिंसिपल ओनिजुका के ऊपर बैठ जाती है और कहती है, मैं उम्मीद करती हूँ अब हमें रियू और उस लड़की को दिखाया जाता है जो ओनिजुका को कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं उसके जॉब मिलने पर। फिर वो लड़की कहती है, मुझे आपके साथ सेम ही स्कूल में पढ़ाने में बहुत खुशी होगी। तभी रियू ओनिजुका से कहता है, तुम्हें तो मित्सुकी को thanks बोलना चाहिए। अगर ये सही टाइम पर मेरे पास अगर नहीं बताती तो मैं भी तुम्हें कॉल नहीं कर पाता और तुम्हारी जॉब नहीं लगती। और ये सीन यही कट होता है। अब हमें प्रिंसिपल रूम में दिखाया जाता है, जहाँ एक टीचर प्रिंसिपल से बहस कर रहा होता है कि आपने उस जैसे इंसान को हमारे स्कूल का टीचर क्यों बनाया। तब प्रिंसिपल कहती है, मुझे उम्मीद है वो फ्यूचर में हमारे स्कूल के बच्चों का भविष्य चेंज करेगा और हमारे स्कूल को बिल्कुल चेंज कर देगा। और अब हम नेक्स्ट मॉर्निंग वाइस प्रिंसिपल को उसका कार धोते हुए देखते हैं। तभी वहाँ एक न्यू टीचर आता है जो उसे गुड मॉर्निंग कहता है और उससे पूछता है, वाइस प्रिंसिपल, क्या ये आपकी न्यू कार है? ये सुनकर वाइस प्रिंसिपल कहता है हाँ ये कार आज ही डिलीवर हुआ है। और फिर वो अपनी कार की तारीफ़ करने लगता है। फिर वो बताता है, मैं अपनी कार को अकेले नहीं छोड़ना चाहता, मुझे इससे बहुत ही प्यार है। तभी हम देखते हैं एक ट्रक बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ रहा था और वो उस ट्रक को वाइस प्रिंसिपल की गाड़ी से चिपका कर रोकता है। अब हम देखते हैं उस ट्रक में और कोई नहीं बल्कि ओनिजुका होता है जो अपना पूरा सामान लेकर आया होता है इस स्कूल में शिफ्ट होने के लिए। फिर ओनिजुका वाइस प्रिंसिपल से कहता है, वाइस प्रिंसिपल कृपया साइड हो जाओ, मुझे अपना सामान अंदर करना है। फिर वो बताता है, मुझे स्कूल में टीचिंग जॉब के साथ साथ रहने की जगह भी चाहिए। ये प्रपोजल मैंने प्रिंसिपल के सामने रखा था और प्रिंसिपल ने इसे एक्सेप्ट भी कर लिया। ये देख कर तो यहाँ वाइस प्रिंसिपल बहुत ज़्यादा शॉक्ड था। तभी विंडो से वाइस प्रिंसिपल निकलती है और ओनिजुका से कहती है, चलिए मैं आपको आपका रूम दिखाती हूँ। फिर ओनिजुका अपना सामान निकालने लगता है और वाइस प्रिंसिपल को बाय बोलकर वहाँ से जाने लगता है। ये देख कर तो वाइस प्रिंसिपल पूरा शॉक्ड था। फिर ओनिजुका अपना पूरा सामान उठाकर वहाँ से जाने लगता है। तभी रास्ते में उसका एक तकिया गिर जाता है। ये देखकर ओनिजुका वहाँ आते हुए एक बच्चे से बोलता है, सुनो, मेरी हेल्प करो, मेरा हाथ भरा हुआ है, इसलिए तुम ये सामान उठाकर मेरे साथ चलो। फिर वो बच्चा जैसी तकिया उठाता है, तब ओनिजुका कहता है, नहीं, मैंने तुम्हें ये सामान उठाने को कहा था। फिर वो अपना पूरा सामान उस बच्चे को दे देता है और कहता है हाँ हम बस पहुँचने वाले हैं। और जब वो दरवाज़ा खोलता है, तब वो देखता है, ये तो टेरेस है। फिर वो प्रिंसिपल से पूछता है, मेरा रूम कहाँ पर है? तब प्रिंसिपल कहती है, यही तुम्हारा रूम है। ये सुनकर ओनिजुका सोचता है, क्या मैं स्टोरेज रूम में रहूँगा? क्या तुम पागल हो? तब प्रिंसिपल कहती है, बेशक ये रूम छोटा है, लेकिन ये तुम्हारे लिए आरामदायक होगा। फिर वो बताती है, आज ओपनिंग सेरेमनी है, इसके लिए लेट मत होना। ये कहकर वो वहाँ से जाने लगती है। ये सुनकर ओनिजुका शॉक्ड होते हुए सोचता है, मैंने ये क्यों नहीं सोचा था अगर कोई मुझे रूम देगा तो वो अजीब होने वाला है। इधर जो स्टूडेंट उसका सामान उठाकर लाया था, वो उसके वीडियो गेम्स को देखने लगता है। तब ओनिजुका उसे डराते हुए बोलता है, अगर तुम गेम खेलते हो तो तुम्हें किस टाइप के गेम्स पसंद है? शूटिंग वाले, फाइटिंग वाले या फिर आरपीजी वाले? तब वो बच्चा बोलता है, मुझे आरपीजी वाले गेम्स पसंद है। ये सुनकर ओनिजुका एक गेम निकालते हुए कहता है, क्या तुमने ये गेम खेला है? तब वो बच्चा बोलता है हाँ मैंने ये पूरा गेम खेला है और इसके पूरे लेवल पार कर रखे हैं। ये सुनकर ओनिजुका शॉक्ड होते हुए घुटने पर बैठकर गेम में उसकी हेल्प करने को बोलता है ताकि वो उसके लेवल को पार कर सके। तब वो बच्चा बोलता है, ठीक है, मुझे आपकी हेल्प करने में कोई भी दिक्कत नहीं है। ये सुनकर ओनिजुका खुश होते हुए उस बच्चे को thanks बोलता है और उससे उसका नाम पूछता है। तब वो बच्चा अपना नाम नोबुरा बताता है। अब नेक्स्ट सीन में हम वाइस प्रिंसिपल को देखते हैं, जो प्रिंसिपल रूम में जाकर बोलता है, मैं आपको ओनिजुका को हायर करने नहीं दे सकता। फिर प्रिंसिपल वाइस प्रिंसिपल को बताती है, आप उसे फिर से गलत समझ रहे हो, वो तो उस दिन आपकी हेल्प करना चाहता था और आपको बच्चों से बचा रहा था। ये सुनकर वाइस प्रिंसिपल चौंक जाता है। अब हमें स्कूल के ओपनिंग सेरेमनी को दिखाया जाता है, जहाँ सारे टीचर्स को उनके होमरूम के बारे में बताया जाता है। फिर वाइस प्रिंसिपल ओनिजुका को पूरे स्कूल से इंट्रोड्यूस करवाते हैं और वो बताते हैं कि ये टू फोर क्लास को पढ़ाएँगे। ये सुनकर सभी बच्चे शॉक्ड होते हैं कि ये तो वही क्लास है जिस क्लास के बच्चों ने होमरूम टीचर को परेशान करके रखा है। मैंने तो सुना है उन टीचर्स ने मरने का भी ट्राई किया है उन बच्चों के कारण। ये सुनकर ओनिजुका भी थोड़ा शॉक्ड होता है, क्योंकि वो तो हाई स्कूल को पढ़ाने के लिए आया था, लेकिन टू फोर क्लास तो नाइन्थ क्लास होती है, जिससे वो अपना इंट्रोडक्शन देते हुए कहता है, मैं तो हाई स्कूल पढ़ाने वाला था, फिर आप मुझे middle school के बच्चों को पढ़ाने को क्यों बोल रहे हो? फिर ओनिजुका वाइस प्रिंसिपल को टकला बोलते हुए कहता है, अगर तुम चाहते हो कि मैं हाई स्कूल के बच्चों को ना पढ़ाऊँ तो तुम्हें मुझे एक अच्छा रीजन देना होगा। ये सब सुनकर वहाँ के सारे बच्चे हंसने लगते हैं। ये सब देखकर वाइस प्रिंसिपल उसकी बेइज्जती करते हुए कहते हैं, कौन सा टीचर बाल रंगवा कर आता है और अपने कान में इयररिंग्स पहनता है? ये सुनकर ओनिजुका गुस्सा हो जाता है और अपना टीचिंग सर्टिफिकेट निकाल कर दिखाने लगता है और वो गलती से अपने सर्टिफिकेट को फाड़ देता है और जब उसे रियलाइज़ होता है तब वो परेशान होने लगता है। ये सब नज़ारा देखकर वहाँ के सारे बच्चे और भी ज़्यादा हंसने लगते हैं। इधर ओनिजुका बाकी टीचरों से टेप मांगने लगता है ताकि वो अपने सर्टिफिकेट को जोड़ सके और इधर हॉल में पूरा शोर मचने लगता है। तब वाइस प्रिंसिपल चिल्लाकर बच्चों को शांत करने की कोशिश करता है और इधर ओनिजुका पर गुस्सा करने लगता है और उसे टोंट मारने लगता है कि मैं तुम्हें स्कूल से निकलवा कर ही चैन की सांस लूँगा। ये सब सुनने के बाद ओनिजुका थोड़ा निराश हो जाता है और वो स्टाफ रूम में बैठा होता है। तभी वहाँ पर मिसुकी आती है जो उसे चेयर करने की ट्राई करती है। वो उसे कहती है कि इतना निराश होने की ज़रूरत नहीं है, हर कोई गलती करता है और मैंने भी बहुत से गलती की है। तब ओनिजुका अपने कान से पफ निकालते हुए कहता है, क्या तुमने कुछ बोला? ये देखकर मिसुकी थोड़ा शॉक्ड होती है। तब ओनिजुका बताता है, मुझे मालूम था वाइस प्रिंसिपल मेरा दिमाग खराब करने वाला है, इसलिए मैंने कान में पफ लगा लिए थे ताकि मैं उसकी बात को ना सुनूं। फिर वो कहता है, मुझे अभी भी यकीन नहीं हो रहा कि मैं हाई स्कूल के लिए सेलेक्ट नहीं हुआ। और मनी मन सोचता है, अब मेरा हाई स्कूल वाला सपना पूरा नहीं हो पाएगा और हम सबको तो उसका सपना पता ही है। फिर मित्सुकी उसे क्लास टू फोर के बारे में बताती है कि उसने सुना है कि वो क्लास सबसे बेकार क्लास है और वहाँ के बच्चे बहुत ही परेशान करते हैं। ये सुनकर ओनिजुका मित्सुकी की बातों पर ध्यान ना देते हुए कहता है, तुम टेंशन मत लो, मैं इन्हें संभाल लूँगा। फिर ओनिजुका बिल्कुल स्ट्रिक्ट टीचर बनकर क्लास में एंट्री करता है। वो फुल स्वैग में दरवाजे पर लात मारते हुए और एक हाथ से सिगरेट पीते हुए एंट्री करता है और आते ही फुल स्वैग में ब्लैक बोर्ड पे लिखता है जीटीओ यानी the great teacher Onizuka.
ओनिजुका। तभी एक बच्चा बोलता है, टीचर, क्लास में स्मोकिंग करना मना है। फिर वो उनके सामने एस्ट्रे को सामने करता है ताकि वो अपने सिगरेट को बुझा सके। और फिर एक बच्चा बोलता है, टीचर, अटेंडेंस ले लीजिए। ये सुनकर ओनिजुका थोड़ा शॉक्ड होता है। ये सुनकर ओनिजुका थोड़ा शॉक्ड होता है। और उसके बाद एक बार वो फिर से क्लास को चेक करता है कि कहीं वो दूसरी क्लास में तो नहीं आ गया, लेकिन वो ठीक क्लास में आया था। तभी वो नोटिस करता है वही बच्चा जिसने उसकी हेल्प करी थी और उसे गेम खेलने के लिए बोला था। वो बच्चा भी उसी क्लास में है जिसका नाम नोबुरा है। फिर वो उसे हेलो बोलता है। उतने में ही देखता है कि एक बच्चा जो पीछे बैठा होता है उसने उसकी फ़ोटो खींच ली होती है और वो बच्चा बहुत ही सस्पिशियस तरीके से हंसने लगता है, लेकिन इतना सब कुछ ओनिजुका नोटिस नहीं करता और ये सीन नहीं कट होता है। और अब हमें सभी टीचर को चेरी ब्लॉसम पार्टी करते हुए दिखाया जाता है। वो सभी स्कूल के न्यू सेशन के खुशी पर पार्टी कर रहे थे। तभी मित्सुकी एक टीचर की फ़ोटो दिखाते हुए कहती है, जिस क्लास को तुम पढ़ा रहे हो ये इस क्लास की टीचर थी और वो अभी हॉस्पिटलाइज है। वो पहले बहुत ही अच्छी दिखती थी, लेकिन अब उसकी हालत बहुत ज़्यादा खराब है। ये सुनकर ओनिजुका मित्सुकी की बातों को फिर से हल्के में ले लेता है और उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता। तभी वहाँ एक टीचर आकर उन्हें ड्रिंक करने के लिए बोलते हैं और ये सीन यहीं कट होता है। अब हमें उसे उसके रूम पर दिखाया जाता है, यानी स्कूल के स्टोरेज रूम में। वो सोते हुए सोच रहा था, मुझे अभी भी बिलीव नहीं हो रहा कि मैं हाई स्कूल को नहीं पढ़ा पा रहा। और फिर वो फिर से अपने इमेजिनेशन में खो जाता है और मित्सुकी के बारे में सोचने लगता है। तभी उसे एक आवाज़ सुनाई देती है, लेकिन वो उसे इग्नोर कर देता है। लेकिन जैसे ही वो आवाज़ बढ़ने लगती है, तब उसे डर लगने लगता है और मनी मन सोचता है कहीं क्लास टू फोर में भूत तो नहीं है। और इसी कारण प्रिंसिपल ने मुझे यहाँ पर रहने के लिए बोला है ताकि मैं भूत को भगा सकूँ। और उसके बाद वो भूत को भगाने का जितना भी टोटका सामान होता है उसे निकाल लेता है और जितना पहन सकता है और पहन लेता है और धीरे धीरे उस आवाज़ की तरफ़ बढ़ने लगता है। और जैसे वो क्लास टू फोर के आगे बढ़ता है, वैसी और ज़्यादा आवाज़ आने लगती है। और जैसे वो लॉकर रूम में एंटर करता है, तब उसे एक बंदा दिखता है जो लॉकर रूम से चड्डी चुरा रहा होता है। वो चोर ओनिजुका को देखकर डरने लगता है और वहाँ से भागने लगता है। तब ओनिजुका उसे मारकर खिड़की से फेंक देता है और जब वो खिड़की पे खड़े होकर देखता है, तब उसे स्कूल के दूसरी बिल्डिंग में दिखता है कि वहाँ लाइट जल रहा है। तब वो नाइट विजन वाले ग्लासेस पहनकर बिल्डिंग की तरफ़ बढ़ने लगता है और जैसे ही वो स्विमिंग पूल वाले रूम में एंट्री करता है, तब वो देखता है कि वहाँ एक लड़का और लड़की मज़े कर रहे होते हैं। ये देखकर ओनिजुका उन दोनों को एक ही लात में स्विमिंग पूल में ढकेल देता है और वहाँ से अपने रूम पर आ जाता है, जहाँ वो देखता है कि उसके टीवी पर खून से किसी ने गुड बाय लिखा था। तभी वो नोटिस करता है कि टेरेस का गेट खुला है। तब वो टेरेस पर जाता है तो उसे एक आदमी जाली के पीछे दिखता है। ओनिजुका को लगता है कि वो एक भूत है। तब वो डरते हुए घुटने पर बैठकर उसे माफ़ी मांगते हुए कहता है, प्लीज़ मुझे छोड़ दो। फिर उसे पता चलता है कि वो बच्चा कोई और नहीं, बल्कि नोबुरा होता है, वही गेम वाला बच्चा। तब वो बच्चा ओनिजुका से माफ़ी मांगते हुए कहता है, प्लीज़ मेरी हेल्प करो, अब मैं और नहीं सह सकता, मैं यहाँ से कूद कर मरने वाला हूँ। तब ओनिजुका उसे कहता है, पागल मत बनो, अगर तुम यहाँ से गिरोगे तो तुम्हें बहुत ज़्यादा चोट आएगी। वो उसे अपनी बातों में फंसा कर उसे बचाने के लिए आगे बढ़ता है और जाली के उस साइड जाकर जैसे उसे पकड़ता है, तब उसका हाथ फिसल जाता है और नीचे हम देखते हैं कि वाइस प्रिंसिपल की गाड़ी खड़ी होती है और वहीं पर वाइस प्रिंसिपल भी होता है जो उसे चाट रहा होता है। इधर ओनिजुका का जैसे हाथ फिसलता है, तब वो नोबुरा को पकड़ के नीचे गिरता है, जिससे वो दोनों वाइस प्रिंसिपल की गाड़ी पे ही गिरते हैं, लेकिन उन्हें ज़्यादा चोट नहीं आती। लेकिन हम देख सकते हैं कि वाइस प्रिंसिपल की गाड़ी का क्या हुआ। ये देख कर तो वाइस प्रिंसिपल की हालत ही खराब हो जाती है।
अब हमें ओनिजुका को रूम में दिखाया जाता है, जहाँ वो नोबुरा से कहता है, अगर तुम्हें कोई हिट करता है तो तुम भी उसे हिट करो। और उससे पूछता है कि आखिर तुम्हारा ये हाल किसने किया है? तब नोबुरा बताता है, अगर मैं आपको उसका नाम बताऊँगा, तब वो मुझे और भी मारेंगे। और अगर मैंने किसी को बताया कि मुझे लड़की ने मारा है तो लोग मुझ पे और हंसेंगे। तब ओनिजुका कहता है हाँ बात तो सही है। फिर वो उसे अपने बाइक पर बिठाकर उसे घर छोड़ने जाता है। वो घर पहुंचकर नोबुरा के खिड़की से घर में एंट्री करने में हेल्प करता है, ताकि उसके पेरेंट्स को पता ना चले कि आखिर वो इतनी रात को बाहर क्या कर रहा था। फिर ओनिजुका घर में आकर उसे गेम्स को देखने लगता है और उसके बहुत से गेम्स को अपने पॉकेट में भरने लगता है। यह देखकर नोबुरा पूछता है, ये आप क्या कर रहे हो? तब ओनिजुका उससे पूछता है, क्या मैं तुम्हारे गेम्स को कुछ दिन के लिए बोरो कर सकता हूँ? तब नोमुरा बोलता है हाँ जितना लेना है ले लो। फिर वो उससे पूछता है, वैसे आप टीचर क्यों बने हो? तब ओनिजुका बताता है, पहले तो मैं बच्चों की हेल्प करना चाहता था, लेकिन मुझे इस काम में मज़ा आने लगा और मुझे रियलाइज़ हुआ कि टीचिंग में बहुत ही फन है और इसके बहुत से एडवांटेज भी है। अगर कोई भी बच्चा स्कूल में सामान लाता है तो तुम उसे छीन सकते हो। फिर ओनिजुका वहाँ से जाते हुए बोलता है, इस टूटे हुए खिड़की का बहाना सोचकर अपने पेरेंट्स को बता देना। तब नोबुरा उसे thanks बोलता है। फिर ओनिजुका अपने बाइक पर बैठकर उससे पूछता है, क्या मैं तुम्हारे कभी कभी घर आ सकता हूँ? ये सुनकर नोबुरा बोलता है हाँ आप आ सकते हो। और अब हमें नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है, जहाँ वाइस प्रिंसिपल बैठकर रो रहा होता है। अपने गाड़ी के टूटने पर पीछे टीचर बात कर रहे होते हैं कि कल रात ओनिजुका ने किसी बच्चे को मरने से बचाया था और इसी के साथ एपिसोड खत्म हो जाता है।